Hello everyone, welcome back to my channel Mom's Journey. Friends, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अगर आपके घर में कोई भी newborn baby है तो आपको सर्दियों के मौसम में ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो उनके साथ बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि newborn यानी कि जो नवजात शिशु होते हैं उनको सबसे ज़्यादा खतरा होता है ठंड लगने का, इसलिए हमें उनका सबसे ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। तो इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि ऐसी कौन सी गलतियाँ हैं जो आपको बिल्कुल भी नवजात शिशु के साथ अपनी नहीं करनी है। तो फ्रेंड्स, होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। आप सारे पॉइंट्स ध्यान से सुनिएगा। कोई अपने बच्चे का ध्यान रखने के लिए इस वीडियो में कोई भी पॉइंट आपको मिस नहीं करना है। वीडियो को पूरा देखना है, लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और शेयर भी जरूर कीजिएगा अपनी फैमिली फ्रेंड्स को। तो बिना देर किए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर वन, सर्दियों में आपको अपने newborn baby के शरीर का टेम्परेचर का ध्यान रखना है, क्योंकि नवजात शिशु यानी कि newborn baby को अक्सर ठंड के मौसम में हाइपोथर्मिया होने का खतरा रहता है। इसमें शरीर का टेम्परेचर कम हो जाता है। ऐसा ना हो इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने बच्चे को गर्म कपड़े पहना कर रखें और खासकर उसके हाथ, पैरों और सिर को ढक कर रखें। नंबर टू, बहुत ज़्यादा ठंड के दिनों में आप बच्चे को रोज ना नहलाएं। हालांकि नहलाने से उसकी त्वचा से गंदगी, बैक्टीरिया साफ हो जाते हैं, लेकिन एक दिन गैप करके ही आपको अपने newborn baby को नहलाना चाहिए, क्योंकि रोज छोटे बच्चे को नहलाने से बच्चे को ठंड लग सकती है। और नहलाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि, कि बाथरूम का दरवाज़ा और अगर कोई खिड़की है तो उसको बंद करके ही अपने newborn baby को नहलाएं, ताकि ठंडी हवा अंदर ना आ सके और बच्चे को ठंड ना लग सके। क्योंकि अगर नहाते समय बच्चे को ठंडी हवा लगेगी तो बच्चे को सर्दी जुकाम होने के चांसेस होते हैं, इसलिए आपको इस बात का खास ध्यान रखना है। नंबर थ्री, सर्दियों के मौसम में बच्चों की जो स्किन होती है वो बहुत ही ज़्यादा ड्राई और रफ हो सकती है। ऐसे में बच्चे के शरीर पर लाल दाने, खुजली, पपड़ी जैसी समस्या होने लगती है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आप अपने बच्चे की स्किन पर रोज लो-, लोशन या मॉइस्चराइजर लगाएं, इससे बच्चों की स्किन सॉफ्ट और हेल्दी रहेगी। नंबर फोर, अगर आप बच्चे को रोज नहीं नहला रहे हैं तो आपको साफ सफाई का भी प्रॉपर ध्यान रखना है। आपको क्या करना है, दिन के समय जब धूप निकल जाए तो गुनगुने पानी में कपड़ा डुबोकर पानी को अच्छे से निचोड़ लें। उसके बाद उस कपड़े से बच्चे के पूरे बॉडी को क्लीन करें, यानी कि स्पॉन्ज करें, और फिर तौलिए से पोंछ के उसको मॉइस्चराइज करें। और अगर बच्चे को स्पॉन्ज करने से पहले आप बच्चे की मालिश करना चाहते हैं तो आप उसकी मालिश भी कर सकते हैं। और बच्चे की मालिश कैसे की जाती है, सर्दियों में किस तेल से करनी चाहिए, इन सारे टॉपिक्स पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप उन्हें भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये ध्यान रखना है कि ठंड के मौसम में भी आपको अपने बच्चे की मालिश रोज करनी है। इससे उसकी बॉडी जो रहेगी वो गर्म रहेगी, बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहेगा, बढ़ेगा और उसकी हड्डियां भी मजबूत होगी। इसलिए ठंड के मौसम में आपको एक दिन भी अपने बेबी की मसाज स्किप नहीं करनी है। डेली बेसिस पे आपको अपने बच्चे की मसाज करनी है। नंबर फाइव, अगर आप अपने बच्चे को हेल्थी रखना चाहती हैं तो आपको ब्रेस्ट फीडिंग कराना बहुत ही ज़रूरी है अपने newborn baby को। माँ का दूध सबसे बेस्ट मिल्क होता है बच्चों के लिए, और अगर आप अपने newborn baby को ब्रेस्ट फीड करवाएंगे तो उनकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, उनकी हेल्थ डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा अच्छे से होगी, मेंटल हेल्थ अच्छा रहेगा, उनका प्रॉपर शारीरिक विकास होगा, बच्चे को भरपूर पोषण भी मिलेगा और इससे बच्चे के अंदर बच्चे की इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी और बच्चे को बीमारियों से लड़ने की ताकत भी मिलेगी। तो इसलिए आपको अपने newborn baby को ठंड के मौसम में भी ब्रेस्ट फीड ज़रूर कराना है, ताकि बच्चा ठंड में जल्दी बीमार ना पड़े। नंबर सिक्स, अगर आप अपने newborn baby को डायपर पहना रही हैं ठंड के मौसम में तो आपको diaper time to time change करना है और अगर बच्चे ने पॉटी कर दिया तो तुरंत आपको उसका डायपर चेंज कर देना है नॉर्मली बच्चे का डायपर चार से पाँच घंटे में चेंज होते रहना चाहिए। आपको बिल्कुल भी डायपर बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पहनाना है और बिल्कुल भी बच्चे को गीला नहीं होने देना है। और अगर आप अपने newborn baby को क्लॉथ नैपी पहना रहे हैं, नैपी को भी आपको यूरिन पास करने के जस्ट तुरंत बाद आपको चेंज कर देना है। बच्चे को बिल्कुल भी गीला नहीं होने देना है, क्योंकि सर्दी में अगर बच्चा थोड़ी देर भी गीला रह जाएगा तो बच्चे को तुरंत सर्दी जुकाम लग सकता है, इससे उसकी तबीयत खराब हो सकती है। इसलिए आपको इस बात का खास ध्यान रखना है। और सेवन, सर्दियों के मौसम में आपको newborn baby को पानी बिल्कुल भी नहीं देना है कि बच्चे के शरीर को जितना पानी चाहिए होता है वो उसको ब्रेस्ट फीड से मिल जाता है। इसलिए आपको सर्दियों के मौसम में अपने newborn baby को पानी नहीं पिलाना है। और वैसे भी कहते हैं कि छः महीने से पहले बच्चे को पानी नहीं देना चाहिए, इसलिए इस बात का खास ध्यान रखें कि आपको अपने बच्चे को पानी बिल्कुल भी नहीं पिलाना है। और सेवन, newborn baby को बाहर ले जाने से बचें, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा बाहर ठंड का मौसम है, हवाएं चलती हैं, इससे बच्चे को हवा लग सकती है, बच्चे की तबीयत खराब हो सकती है, बच्चे को सर्दी जुकाम हो सकता है। इसलिए जितना हो कोशिश करें कि बच्चे को बाहर ले जाना अवॉइड करें। और अगर इमरजेंसी में बच्चे को ले जाना पड़ रहा है तो बच्चे को अच्छे से ढक कर ले जाएँ कि हाथ, पैर, कान, सर इन सबको खास कर ढकें, ताकि किसी भी तरीके से बच्चे को डायरेक्ट हवा ना लग सके। कुछ ये सेवन पॉइंट्स थे जो सर्दियों में आपको अपने newborn baby के साथ ध्यान में रखने हैं। इन सात गलतियों में से कोई भी गलती आपको नहीं करनी है। फ्रेंड्स, होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइए कि newborn baby की एज क्या होती है, मतलब कितने महीने तक के बच्चे को newborn baby कहा जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।